मुझे कॉम्पनसेट करवाइए, मुझे डैमेजेस दिलवाइए। तो ये ट्रेन चलती जा रही थी, चलती जा रही थी। अब हीट इतनी थी, यहाँ से सूरज की किरणें आ रही थी, तो गर्मी का मौसम बहुत था। और लास्ट जो आपको अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, जब वो डिफेंस लेगा, जब वो बचाव करेगा, अपने आप को डिफेंड करेगा, अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा कोर्ट में, दोनों डॉग्स आपस में इतना ज्यादा लड़ रहे थे कि और भी डॉग्स फ्यूरियस हो रहे थे। और तीसरी जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है decision making capacity. Hello everybody and welcome to Nexus 2.0 batch. ये हमारी पहली क्लास होने वाली है लॉ ऑफ टॉर्ट्स के ऊपर, जहां पे हम पढ़ने वाले हैं अबाउट दी general defences. तो पहले तो बता दो क्या हाल चाल है नीचे कमेंट सेक्शन में, पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है, एग्जाम आने वाला है, तैयारी अच्छी चल रही है, रिविजन अच्छा चल रहा है, पढ़ाई अच्छी चल रही है या नहीं। तो जितने भी हमारे नेक्सस वाले हैं उनको तो हेलो, और जो भी नए स्टूडेंट्स हैं उनको welcome. हमारा पहला सेशन होने वाला है और अगर आपने हमारे नेक्सस वाले लेक्चर को नहीं देखा, यानी कि जहां पे मैंने आपको इंट्रोड्यूस कराया है अबाउट लॉ ऑफ टॉर्ट, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो आपको जाके वो वाला लेक्चर जरूर देखना है, ठीक है। So today we are going to understand the concept of general defences. अब नाम से ही तुम्हें समझना है डिफेंस का मतलब क्या है, कि भाई अगर आपके ऊपर कोई अटैक कर रहा होता है तब आप डिफेंसिव मोड में आ जाते हो, आप अपने आप को डिफेंड करते हो। तो टॉर्ट के अंदर हम लोग ने प्रीवियसली क्या पढ़ा कि भाई एक एक्ट होता है, आइए इसको समझते हैं, लिख के समझते हैं। पहले ये देख लीजिए हम आज कवर क्या करेंगे, जनरल डिफेंसेस कवर करेंगे। तो हमने प्रीवियसली लॉ ऑफ टॉर्ट में क्या समझा था, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी बच्चा लोग इसमें, वो ये था कि एक एक्ट, एक एक्ट या एक ओमिशन होता है, एक एक्ट और एक ओमिशन होता है। इस एक्ट या इस ओमिशन से क्या हुआ, एक लीगल इंजरी कॉज हुई, एक लीगल इंजरी कॉज हुई। इस लीगल इंजरी, इस बेटा लीगल इंजरी के अगेंस्ट एक लीगल रेमेडी, एक लीगल रेमेडी जो है बच्चा लोग वो अवेलेबल है। अब all those students who are not getting this at all, आप इतना समझ लो, टॉर्ट के अंदर हम क्या पढ़ते हैं कि भाई कुछ तो काम किया गया होगा ना, कुछ ऐसा काम किया गया हो। देखो टॉर्ट पहले इतना समझ लो, it is, it is not crime, ये क्राइम की कैटेगरी में आता नहीं है, तो टॉर्ट को हम कभी भी ऑफेंस नहीं कहते। टॉर्ट टॉर्ट ही रहता है, ये कभी भी ऑफेंस नहीं होता है, जैसा कि हम कहां पढ़ते हैं, जैसा कि हम इंडियन पीनल कोड जो अब चेंज हो चुका है आईपीसी में पढ़ते थे।
तो क्या बताया मैंने आपको? मैंने आपको बताया ये कि भाई कुछ तो कार्य होगा, कुछ ऐसा काम आपने किया जिसके वजह से दूसरे पर्सन को क्या हुआ, एक इंजरी कॉज हुई, कुछ नुकसान हुआ, कुछ दुविधा हुई, कुछ हार्म कॉज हुआ, कुछ हर्ट हुआ उसे, और उस हार्म के लिए, उस हर्ट के लिए, उस नुकसान के लिए एक लीगल रेमेडी जो है वो अवेलेबल है। कौन लीगल रेमेडी देगा? ये कोर्ट रेमेडी देगा आपको। किस तरीके से देगा मैम? ये डैमेजेस, ये डैमेजेस या कॉम्पनसेशन, या कॉम्पनसेशन के हिसाब से दिया जाता है। We all know that. तो एक एक्ट होगा, एक ऐसा कार्य हुआ जिससे आपने किसी को लीगल इंजरी कॉज करी। अब मैम ये लीगल इंजरी क्या होता है ये भी समझ लो। भाई तुम्हारी कोई राइट है, तुम्हारी कोई राइट है, उस राइट का जब वॉयलेशन हो जाता है किसी अन्य पर्सन के वजह से, किसी अदर पर्सन के वजह से, it is, it is legal injury. Simple भाषा में समझो, ए ने, ए ने अपनी खराब गाड़ी को ड्राइव, रात में ड्राइव करने का, अ, डिसीजन लिया और घूमने का डिसीजन लिया, उसकी गाड़ी की लाइट खराब थी, बी पर्सन वॉक कर रहा था, उसको उसने ठोक दिया, उसको चोट लग गई। एक एक्ट हुआ, यहाँ पे उसकी लीगल राइट थी। क्या लीगल राइट थी? समाज में कोएग्जिस्ट करने की राइट थी, रोड पे फ्रीली चलने की राइट थी, और कोर्ट ऐसे मामले में लीगल रेमेडी भी प्रोवाइड करेगा। उसकी कोई गलती नहीं थी जो आपने काम किया, जो आपने एक्ट किया। तो इट इज़ वेरी सिंपल, बहुत ही सिंपल भाषा में इसको आपको समझना है। अच्छा मैम ये कैसे कवर होता है, इंडिया में कैसे कवर होता है? हम जानते हैं अंग्रेज आए और हमारे ऊपर रूल किया, हमें रूल किया। अब उनके कुछ थ्योरीज, उनके कुछ केस लॉज ऐसे हैं जो आज को लॉ ऑफ टॉर्ट के अंदर हम उसको पढ़ते हैं। All those case laws, all those theories which are given by the Britishers, उस टाइम से चलता चला आ रहा है। There are certain developments like the MC Mehta case, the absolute liability principle, ये सारी चीज़ें भी एग्जिस्ट कर रही हैं जो अभी आगे आने वाले क्लासेस में तुम्हें मैं समझा दूंगी डिटेल में। तो अभी I hope इतना तुमने समझ लिया है कि भाई एक ऐसा कार्य होता है जो क्राइम तो नहीं होता, इतना हीनियस नहीं होता कि उसको हम आईपीसी के अंदर पनिश कर दें, लेकिन हाँ कॉम्पनसेशन के लिए अब यहाँ पे डिमांड किया जा सकता है क्या, डिमांड किया जा सकता है कॉम्पनसेशन। इतनी बात अगर क्लियर है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। आई होप इतना पॉइंट आपको क्लियर हो गया हो। स्टूडेंट्स, आपको समझना बहुत ज़रूरी है ये कॉन्सेप्ट, तभी हम we will move, we will proceed further. हर एक लेक्चर के अंदर आपका रिव्यू, आपका ओपिनियन कि मैम अच्छे से समझ आ गया, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको नहीं समझ आया और मैं नेक्स्ट टॉपिक को आपको कवर करना शुरू कर दूंगी, then it will be, it will not be fair. तो आपको अपना ओपिनियन देना बहुत ज़रूरी है। यू विल शेयर कि yes ma'am it is absolutely crystal clear और नॉट। ओके, चलिए अब आगे आ जाइए। छोटा सा टॉपिक है बेटा। अब यहाँ पे हम लोग एक एक्ट और ओमिशन की बात कर रहे थे। देखो मेरे ड्राइंग्स फेमस हैं, बट जज नहीं करना होता है मेरे ड्राइंग्स को। तो भाई ये बंदा है, ठीक, इस बंदे को देख लो, बढ़िया इसका हेयर स्टाइल है। ये अदर पर्सन है, कोई अन्य पर्सन है, ठीक। Now we are talking about two parties, party number A and party number B. अब यहां पे इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ऐसा एक्ट किया, मान के चलो इनका घर है, इनका घर है, इन्होंने खरीदा है, इनकी ओनरशिप है, यानी कि इनकी लीगल राइट है कि उस घर को एंजॉय करें और कोई उन्हें डिस्टर्ब ना करे। तुम मान के चलो घर खरीदोगे तो तुम क्या ओपन टू ऑल रखोगे, तुम अपनी प्राइवेसी रखोगे ना। लेकिन उनकी इस प्राइवेसी पे अगर ए कोई आंच डाले या कोई अड़चन डाले, कैसे डाले, मान के चलो घुस गया उसकी प्रॉपर्टी में, इसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे, पैर बना देंगे, तो मान के चलो इसकी प्रॉपर्टी में घुस गया, अब क्या, तो अब यहां पे डैमेजेस या कॉम्पनसेशन के लिए एक केस फाइल कर सकता है इसके अगेंस्ट, ठीक है। अब यहां पे हम इस पर्टिकुलर क्लास के अंदर, आज के क्लास के अंदर हम ए से कंसर्न्ड हैं, यानी कि the person who has, the person who has violated the right of the other person. हम यहाँ पे उस पर्सन की बात करने वाले हैं, जनरल डिफेंसेस के अंदर उस बंदे की बात करने वाले हैं जिसने यहाँ पे इस पर्सन की लीगल राइट को वॉयलेट किया अपने एक्ट से। क्या एक्ट था मैम? ट्रेसपास इसने कमिट कर दिया इनकी प्रॉपर्टी में घुस के। तो जनरल, अ, भाषा के अंदर, लॉ के अंदर हम इसको क्या मानते हैं? इसको डिफेंडेंट मानते हैं, लेकिन टॉर्ट के अंदर हम इसको कहते हैं टॉर्ट फीजर। और ये जब केस फाइल करेगा तो ये हो जाएगा प्लेंटिफ। डिफेंडेंट को हम लोग कई बार टॉर्ट फीजर्स, अ, टॉ-, टॉर्ट फीजर के नाम से भी लॉ ऑफ टॉर्ट में जानते हैं। तो भाई ये जो डिफेंडेंट साहब हैं, सवाल ये उठता है कि जब यहाँ पे बी एक केस फाइल करेंगे कोर्ट में जाके, तो इनके पास क्या ऑप्शन है? क्या ये सीधे इनसे कह दिया जाएगा तुम्हें पचास लाख रुपए देना है, पचास हजार रुपए देना है, सत्तर लाख रुपए देना है, डायरेक्टली कोर्ट कह देगा, या यहाँ पे ए को भी कुछ ऑप्शंस कोर्ट के द्वारा दिए जाएंगे कि भाई तुम प्रूव करो कि तुम इनोसेंट हो, तुम बताओ कि तुम कैसे गिल्टी नहीं हो, तुमने ट्रेसपास कमिट नहीं किया। और इन्हीं को हम पढ़ते हैं under the head of general, general defences. इसी को बच्चा लोग हम general defences के अंदर पढ़ते हैं। When the defence is taken by the person who has committed the wrongful act, जब वो डिफेंस लेगा, जब वो बचाव करेगा, अपने आप को डिफेंड करेगा, अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा कोर्ट में, इसी को कहा जाता है general defences. और इनको हम कई सारी कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। There are many, not one two three, कई सारे डिफेंसेस Tort के अंदर। हम आईपीसी के अंदर क्या पढ़ते हैं? जनरल, जनरल एक्सेप्शंस। सेक्शंस बता देना जिसने भी पढ़ा हो नीचे कमेंट सेक्शन में। हम लोग आईपीसी में क्या पढ़ते हैं? जनरल एक्सेप्शंस। हम लोग लॉ ऑफ Tort में क्या पढ़ते हैं? General defences, general defences. तो general defences को हम कितने हेड्स में, कितनी कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, आप इस पर्टिकुलर चार्ट से देख सकते हैं। अब यहां पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यहां पे आपको सिर्फ समझ के चलना है, उसके नाम से ही आपको चीजें समझ आएंगी। आगे आने वाले सेशन में अभी मैं आपको हर एक पर्टिकुलर टॉपिक को एग्जाम्पल के माध्यम से समझाऊंगी, but here for this particular slide आपको सिर्फ पढ़ना है। जैसे कि general defence number one, plaintiff the wrong doer, जिस बंदे ने केस फाइल किया है जाके कोर्ट में, उसी ने गलती करी थी, उसी की पहले गलती थी, ये अगर डिफेंडेंट ने प्रूव कर दिया, टॉर्ट फीजर ने कोर्ट में प्रूव कर दिया कि my Lord मेरी तो कोई गलती ही नहीं थी, प्लेंटिफ ही की गलती थी और यही केस फाइल कर रहे हैं, बताइए कैसा इंसाफ है ये। दूसरा नेसेसिटी, ऐसा कोई हादसा, ऐसी कोई जरूरत पड़ गई कि my Lord मुझे ये काम करना पड़ गया, मैं करना तो नहीं चाहता था, डिफेंडेंट ने ये प्रूव कर दिया, बच जाएगा, कॉम्पनसेशन नहीं देना पड़ेगा। Are you understanding? उसके बाद प्राइवेट डिफेंस, अब मान के चलिए डिफेंडेंट ये कोर्ट में प्रूव कर दे कि my Lord मेरे ऊपर अटैक हो रहा था, जब मेरे ऊपर अटैक हो रहा था तो मैं ये कैसे ना करता, मैंने अपने बचाव में अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए ये काम किया।
उसके अलावा इनएविटेबल एक्सीडेंट, माय लॉर्ड ये बहुत बड़ा एक हादसा होने वाला था, जिस हादसे को बचाने के लिए, जिस बड़े हादसे को बचाने के लिए ये छोटा सा काम मैंने किया है। अब आप डिसाइड कर दीजिए कि मैं यहाँ पे डैमेजेस देने के मतलब काबिल हूँ या नहीं हूँ, या मुझे नहीं देने चाहिए। उसके अलावा विस मेजर बहुत पॉपुलर, आपने देखा होगा परेश रावल की मूवी जो है आपकी ओ माय गॉड, उसके अंदर क्या होता है, act of God, vis major के ऊपर ही पूरी पिक्चर बेस्ड होती है। कोर्ट का पूरा सीन, सारी चीजें उसमें दिखाई गई हैं, हालांकि वो रिलीजन से लिंक्ड है, बट विस मेजर आप एक्ट ऑफ गॉड और विस मेजर दोनों एक ही चीज है, ठीक। उसके बाद मिस्टेक, छोटा सा टॉपिक है, डिफेंसेस के अंदर मिस्टेक का जो ग्राउंड होता है ना, ज्यादा कंसिडर नहीं किया जाता, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए लॉ ऑफ Tort के अंदर इंटेंशन का क्या रोल होता है, लॉ ऑफ Tort के अंदर इंटेंशन का क्या रोल होता है, बताइए आप। Let me know in the comment section, let me see have you studied और नॉट. क्या लॉ ऑफ टॉर्ट्स के अंदर इंटेंशन का कोई रोल होता है या नहीं, let me know. तो मिस्टेक का ग्राउंड कुछ ही सिचुएशंस में अवेलेबल होता है। ये जनरल डिफेंसेस, हम सभी टॉर्ट्स का जनरल डिफेंसेस यहाँ पे एक हेड के अंदर देख रहे हैं, चाहे आपने डिफेमेशन किया हो, नेग्लिजेंस किया हो, न्यूसेंस किया हो। बाकी स्पेसिफिकली हर एक टॉपिक के अंदर हम देखेंगे कि ये डिफेंस अवेलेबल रहता है, बट यहाँ पे हम होलिस्टिक वे में देख रहे हैं जो डिफेंसेस डिफेंडेंट के पास या टॉर्ट फीजर के पास अवेलेबल होते हैं। तो भाई साहब मिस्टेक, मिस्टेक दो टाइप का होता है, ज़्यादा डिटेल में तुम्हें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही इसी हद तक कि तुम्हें पता होना चाहिए कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट भी होता है और मिस्टेक ऑफ लॉ भी होता है। There are two divisions in mistake. उसके बाद volenti non fit injuria, very very important, very very important maxim, जहां पे मेरा खुद का कंसेंट था, गलत, गलत मेरे साथ हुआ, जो सफरर है उसका खुद का कंसेंट था, जो भी कार्य उसके अगेंस्ट रॉन्गफुल काम जो किया गया उसके अगेंस्ट, वो खुद ही कह रहा था कि करो, उसने कंसेंट दिया अपना, साइन है माय लॉर्ड, मैं क्यों डैमेजेस दूं, वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया। और last but not the least, statutory authority. To all those who do not know what does a statute mean, statutory authority यानी कि कोई भी लॉ, कोई भी कानून जो सैंक्शन दे रहा है, जो मजबूती दे रहा है कि जाओ धड़ल्ले से वो काम करो, कोई नहीं रोक सकता। तो ये है बेटा स्टैट्यूटरी अथॉरिटी। तो ये कुछ जनरल डिफेंसेस की हेड्स हैं और इन्हीं को हम अभी आगे एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं स्टैट्यूटरी अथॉरिटी की, और इसके अंदर हम ये जानते हैं कि जो भी सेटअप होता है किसी भी कंट्री का वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। ये आपको प्रखर सर भी बताएंगे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। It is the executive, it is the legislature and third is the judiciary. Here अभी स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के अंदर हम लेजिस्लेचर की बात कर रहे हैं या एग्जीक्यूटिव की बात कर रहे हैं। लेजिस्लेचर लॉ बनाता है, एग्जीक्यूटिव कई सारे मामलों में ऑर्डर्स पास भी करते हैं। सरकार जो है, ये हो गई आपकी संसद, आपकी पार्लियामेंट, ये हो गई आपकी सरकार। तो जो चीज सरकार ने कहा है ठीक है, करना चाहिए, बिल्कुल करिए, तो वहां पे डिफेंडेंट कह सकता है ये मेरी गलती नहीं है, ये तो गवर्नमेंट ने मुझसे कहा है, ये तो इंडियन लॉ पास हुआ है, उस इंडियन लॉ के अंदर मैंने ये काम किया है, इसमें मेरी क्या गलती। This is a defence. तो पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर क्या करती है? It makes the law. क्या करती है? लॉ बनाती है। कोई भी काम जो लेजिस्लेचर ने ऑथराइज किया हुआ है वो इम्यून होगा, उसको इम्यूनिटी मिलेगी और वहां पे कोई लाइबिलिटी अराइज नहीं होगी। What is immunity, what is liability? Immunity आप जानते हो, बहुत सारे गेम्स आप लोग ऑलरेडी खेलते हो, फ्री फायर एंड ऑल। तो इम्यूनिटी मतलब आपको एक शील्ड, आपको प्रोटेक्ट कर लिया गया है। तो यहाँ पे अगर पार्लियामेंट ने कोई ऐसा कानून बनाया हुआ है जहां पे कहा जा रहा है कि आप ये काम कर सकते हैं और तब कोई केस फाइल कर रहा है आपके अगेंस्ट जाके, तो यहाँ पे आप प्रोटेक्टेड रहेंगे, आप इम्यून रहेंगे और आपको डैमेजेस देने के लिए कोर्ट नहीं कहेगा। लेकिन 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 आपको एक चीज याद यहाँ पे रखनी ये है कि जो भी पावर लेजिस्लेचर को लॉ बनाने की दी गई है वो बहुत ही ज्यादा कॉशन यानी कि ध्यान रखते हुए बनाएंगे और ऐसा लॉ बनाएंगे कि उस लॉ से एटलीस्ट कोई डैमेज कॉज ना हो। ठीक है, अब हम लोग एक एग्जाम्पल देखेंगे। यहाँ पे हम लोग एक रेलवे ट्रैक का एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या था इस पर्टिकुलर, ये एक्चुअली जितने भी एग्जाम्पल्स मैं आपको इस सेशन के अंदर दूंगी ये सभी केस लॉज के ऊपर बेस्ड एग्जाम्पल्स हैं। तो ये भाई ये रेलवे ट्रैक बिछा हुआ था, अब यहाँ पे आप पेड़ पौधे देख रहे हो, इसी तरीके से आप जानते ही हो रेलवे ट्रैक्स के इधर उधर क्या होता है, घास होती है। तो ये पूरे रेलवे ट्रैक में घास थी। अब ट्रेन आप जानते हो ढाई ढाई तीन तीन दिन, पाँच पाँच दिन, दस दस दिन, दस दस दिन की ट्रेन चलती हैं। तो ये ट्रेन चलती जा रही थी, चलती जा रही थी। अब हीट इतनी थी, यहाँ से सूरज की किरणें आ रही थी, तो गर्मी का मौसम बहुत था। इस वजह से हुआ क्या कि जो भी घास थी ट्रेन के इधर उधर, जो भी घास थी ट्रेन के इधर उधर, उसने क्या किया, उसने आग पकड़ ली। और जब आग लग गई, पूरे पर्टिकुलर एरिया के अंदर आग लग जाती है जिस एरिया में ये ट्रेन ट्रैवल करके जा रही थी। अब वहां पे कुछ घर थे, वहाँ पे कुछ घर थे। अब इस आग की वजह से घरों में आग लग गई। तो ये केस बहुत इंपॉर्टेंट केस है क्योंकि यहाँ पे भाई रेलवे अथॉरिटीज़ यानी कि लॉ बना हुआ है, कानून है कि भाई तुम ट्रेन चलाओ। अब ऐसे में क्या तुम्हें लगता है, खुद सोचो, अब लोगों के घरों में आग लगी जा रही है, क्या ऐसे लोगों को जो बेकसूर लोग हैं उन्हें कॉम्पनसेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? जनरल सी बात है, करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। और इस पर्टिकुलर केस के अंदर जी हाँ, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के बेटा डिफेंस को कोर्ट ने नहीं माना। कोर्ट ने कहा कि नहीं, हम यहाँ पे नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी थी कि घास कट रही है कि नहीं कट रही, जहाँ जहाँ से आपकी ट्रेन गुजर के जा रही है, ये रेलवे अथॉरिटीज़ की जिम्मेदारी है इस चीज़ को देखें, इस चीज़ का ध्यान रखें कि प्रॉपर ग्रास कटिंग हो रही है ताकि और लोगों को इसमें नुकसान ना हो, दिक्कत ना हो। तो बेटा ये केस इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, अथॉरिटी के डिफेंस को कोर्ट ने नहीं माना था। इसी प्रकार से मुझे एक केस याद आ रहा है, यहाँ पे क्या हुआ था बेटा, इंडस्ट्रीज, बहुत सारी बेटा इंडस्ट्रीज थी, ठीक है। अब इंडस्ट्रीज में क्या होता है आप जानते हो, केमिकल्स, हार्मफुल गैसेस और फ्यूम्स वगैरह निकलते हैं। तो ये बहुत बड़ा सेटअप था, ऑयल रिफाइनरी का था। और यहाँ पे बेटा ऑयल रिफाइनरी के कुछ ही दूर पे, कुछ ही किलोमीटर्स दूर बहुत बड़ी कॉलोनी थी, वो स्थित थी, वहाँ पे रेसिडेंशियल एरिया था। अब क्या था, यहाँ से हार्मफुल गैसेस जो है एमिट होती थी, निकलती थी, और यहाँ पे इनके घरों में, इनके, इन लोगों के रहने सहने में दिक्कत आ रही थी। अब जब ये कोर्ट जाते हैं, ये घर वाले जब कोर्ट जाएंगे और केस फाइल करेंगे, यहाँ पे स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के डिफेंस को कोर्ट ने माना। कोर्ट ने कहा जी हाँ, इनके पास अथॉरिटी है, इनके पास सैंक्शन है कि ये जो है ये इंडस्ट्रीज चला सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे देश की इकोनॉमी का क्या होगा फिर, हम खाएंगे क्या अगर ये इंडस्ट्रीज बंद हो जाएंगी? तो हर केस के अंदर आप ये नहीं कह सकते जाके आपके, आप केस नहीं फाइल कर सकते कि हमें नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पे बेटा स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के डिफेंस को कोर्ट ने मान लिया था। यहाँ पे जब केस फाइल किया गया तो इंडस्ट्री का जो ओनर था उसने कहा कि my Lord ये देखिए, ये लॉ पास किया गया, ये कानून है जो हमें अथॉरिटी देता है कि हम यहाँ पे ये केमिकल्स या ये गैसेस या ये ऑयल रिफाइनरी जो है हम सेटअप कर सकते हैं, और इसी लॉ के अंदर हमने सेटअप किया। तो क्या my Lord हम यहाँ पे इनको डैमेजेस देंगे? तो कोर्ट ने कहा नहीं, आपको देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो इंडस्ट्री है यहाँ पे हमें, हमारी इकोनॉमी को, हमारे देश की इकोनॉमी को बेनिफिट करेगी। तो ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी का प्रिंसिपल है, छोटा सा प्रिंसिपल है, अपने दिमाग में क्लियर रखिएगा। दोनों पॉइंट मैंने आपको बता दिया, फॉर और अगेंस्ट दोनों। चलिए आगे आइए, अब हम लोग नेक्स्ट पर्टिकुलर डिफेंस पे आएंगे और वो है इनएविटेबल एक्सीडेंट। मैम क्या मतलब होता है इनएविटेबल एक्सीडेंट का? देखिए, inevitable, what is the meaning of inevitable? Inevitable का मतलब होता है अनअवॉइडेबल, कोई चीज जिसका होना आप रोक नहीं सकते, कोई चीज जिसका होना आप रोक ही नहीं सकते। जैसे कि मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, मान के चलिए अगर ये जो जिस बिल्डिंग में मैं खड़ी हूँ ये कमज़ोर है और अगर जो, जो छत है या जो एरिया है वो गिर जाए because of the non maintenance of the building, तो ये कैसा हादसा होगा जो मैं नहीं रोक सकती। मैं खड़ी हुई हूँ, मैं गिर जाऊँ अगर, तो ये एक ऐसा हादसा है जो मैं नहीं रोक सकती थी। तो कोई भी ऐसी अनअवॉइडेबल सिचुएशन जो प्रिवेंट नहीं करी जा सकती थी ऑर्डिनरी केयर और कॉशन के माध्यम से, कि अगर हम ख्याल रखते कि मान के चलो अगर हम बिल्डिंग को अच्छे तरीके से उसका ख्याल रखते, प्रॉपर मेंटेनेंस करते, डेंटिंग पेंटिंग प्लास्टर वगैरह सब करते, तो ऑर्डिनरी केयर और कॉशन के बाद भी अगर इस बिल्डिंग का गिरना या इसका छत का गिरना हम नहीं रोक सकते तो ये एक अनअवॉइडेबल सिचुएशन है और ये इनएविटेबल एक्सीडेंट की कैटेगरी में जाएगा। इसमें भी आपको एक चीज़ याद रखना है कि ये जो डिफेंस अवेलेबल होगा, जब ये जो एक्ट है, ये जो भी एक्ट किया जा रहा है वो लॉफुल होना चाहिए। अब मान के चलिए आप स्मगलिंग कर रहे हैं, आप, अ, खरीद फरोख्त कर रहे हैं, आप छोटी-छोटी माइनर्स को ट्रैफिक कर रहे हैं, बच्चियों को ट्रैफिक कर रहे हैं, तो ऐसे में अगर आप कहो कि ये इनएविटेबल एक्सीडेंट है, ये हम रोक ही नहीं सकते थे, ये तो होना ही था, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप ये डिफेंस नहीं ले सकते। इसका एग्जाम्पल देखिए, मान के चलिए बेटा पार्क में क्या होता है आप जानते हो, सब लोग जितने भी कॉलोनी के अंदर लोग होते हैं वो अंकल आंटीज वो अपने डॉग्स को लेके आते हैं वॉक कराने के लिए। हुआ क्या, अब मान के चलिए दो डॉग्स के अंदर लड़ाई हो गई, दो देख रहे हो कितने खतरनाक डॉग्स हैं, दो डॉग्स के अंदर लड़ाई हो गई। ये डॉग जो ब्राउन वाला है ये ए का डॉग है और ये डार्क ब्राउन वाला डॉग जो है ये बी का डॉग है, ठीक है। ए स्टिक लेके दोनों डॉग्स को सेपरेट कर रहा है, मान के चलिए ए एक स्टिक लेके दोनों डॉग्स को सेपरेट कर रहा है। ए के डॉग को तो चोट नहीं लगती है, लेकिन उस स्टिक से मान के चलिए बी के डॉग की आंख फूट जाती है, बी के, अ, बी के डॉग की आंख फूट जाती है। अब बी क्या करता है, जाता है सीधे कोर्ट जाता है, कहता है हमें कॉम्पनसेट करिए, हमें डैमेजेस प्रोवाइड करिए क्योंकि मेरे कुत्ते को नुकसान हुआ है और अल्टीमेटली मुझे भी नुकसान हुआ है। बी जो है वो ए के अगेंस्ट एक सूट फाइल कर देता है। अब यहाँ पे सवाल ये है, you have to answer me, क्या यहाँ पे कोर्ट ए के इनएविटेबल एक्सीडेंट के डिफेंस को एक्सेप्ट करेगा या नहीं? दोनों डॉग्स को सेपरेट करना जरूरी था उस टाइम पे? जी हाँ मैम, जरूरी था।
अब उस स्टिक से दोनों डॉग्स को अलग करना ये भी ज़रूरी था, ठीक है, ज़रूरी था, उसने ये एक्ट किया। क्या उसने जो स्टिक, जिस स्टिक से वो हटा रहा था, क्या ये, अ, जो स्टिक बी के डॉग को लगी, यहाँ पे ये चेक किया जाएगा, ये देखा जाएगा कि एक्सीडेंट जो भी हुआ है, जो भी ये हादसा हुआ है, क्या इसको रोका जा सकता था? जवाब नेगेटिव में आएगा, नहीं, इस हादसे को नहीं रोका जा सकता था, क्योंकि उस पार्क में और भी डॉग्स हैं, वो भी फ्यूरियस हो रहे हैं, तो ये होना, इनको दोनों को सेपरेट करना बहुत ज़रूरी था। इसी को कहा जाता है इनएविटेबल एक्सीडेंट का डिफेंस लेना। अब यहाँ पे ये कहेगा माय लॉर्ड, अब ये दोनों डॉग्स आपस में इतना ज़्यादा लड़ रहे थे कि और भी डॉग्स फ्यूरियस हो रहे थे, और इसी वजह से मैंने स्टिक से दोनों को अलग किया। अब ये स्टिक बी के डॉग को लग जाएगी ये मुझे नहीं पता था, और यहाँ पे मैं इनएविटेबल एक्सीडेंट जो कि नहीं रोका जा, ऐसी सिचुएशन जो मैं नहीं रोक सकता था, मैंने प्रॉपर केयर एंड कॉशन से ही मैंने नहीं कोशिश करी थी कि यहाँ पे बी को लगे, बट लग गई, तो ये इनएविटेबल एक्सीडेंट के अंदर कोर्ट ने एक्सेप्ट भी करा। तो ये डिफेंस बिल्कुल ए के पास अवेलेबल रहेगा। दिस इज नोन, ये मैंने आपको एग्जाम्पल बताया डॉग्स का, कई सारे केसेस के अंदर इसको अप्लाई किया गया। तो इनएविटेबल एक्सीडेंट का जो डिफेंस है ये भी अवेलेबल रहता है आपके डिफेंडेंट को, ठीक है। चलिए अब आगे आ जाइए, नेक्स्ट डिफेंस पे आएंगे, very very important and very very popular, जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, which is volenti non fit injuria. Volenti non fit injuria का मतलब होता है जब सफरर, जिस बंदे के अगेंस्ट कोई गलत काम किया, अगेंस्ट किया गया है, जिसको हानि पहुंचाई गई है, जिसको कुछ नुकसान हुआ है, वो विलिंग है, वो खुद से ही एक्सेप्ट कर रहा है, वो खुद से ही उस नुकसान को कंसेंट कर रहा है, तो कोई भी इंजरी नहीं है। इसका प्राइम एग्जाम्पल है बॉक्सिंग मैच। बॉक्सिंग मैच में क्या होता है, दो लोग होते हैं, ए वर्सेस बी। अब ए हो चाहे बी हो, हार जीत तो होनी है, अल्टीमेटली रिजल्ट विनिंग और लूजिंग का निकल के आएगा ही, ए हो चाहे बी हो। तो जो लूज किया हुआ है उसका जबड़ा वबड़ा तो टूटेगा ही, सर्वर तो फूटेगा ही, कुछ केसेस के अंदर, बहुत हाई एंड के केसेस के अंदर। तो यहाँ पे क्या वो कह सकता है कोर्ट में जाके कि माय लॉर्ड देखिए हमें कितना नुकसान पहुंचाया गया है, मुझे कॉम्पनसेट करवाइए, मुझे डैमेजेस दिलवाइए। कोर्ट यहाँ पे कहेगा क्यों भाई, आपको क्या कोई खींच के लेके गया था बॉक्सिंग, अ, जो कोर्ट है उसके अंदर, आप अपनी मर्जी से गए थे ना, और अगर आप अपनी मर्जी से गए थे तो यहाँ पे अदर पर्सन के पास वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया का जो डिफेंस है वो अवेलेबल रहेगा। अब इसके अंदर कुछ कंडीशंस है बच्चा लोग, यह ध्यान रखना है आपको। कंडीशंस क्या है? सबसे पहली कंडीशन है जो कंसेंट होगा ना, अब जैसे बॉक्सिंग मैच के अंदर बी को, बी हार गया, बी हार गया और बी को चोटिल भी बहुत हो गया है, या मान के चलिए ए चोटिल हुआ, ये केस फाइल कर रहे हैं या ये केस फाइल कर रहे हैं, मैच बॉक्सिंग का था, दोनों का कंसेंट था। ये कंसेंट जो है ये बेटा फ्री होना चाहिए। What is the meaning of free? ऐसा ना हो कि फ्रॉड्यूलेंटली आपसे आपको इंटॉक्सिकेट करके, आपको कोई नशीला पदार्थ दे के आपसे कंसेंट ले लिया हो और आपको ये नुकसान पहुंचाया गया हो। ये अगर आपने प्रूव कर लिया माय लॉर्ड, ये इन्होंने ये मुझे दवाई दी थी जिससे मैंने अपना कंसेंट जो है फ्रीली नहीं दिया था, इंटॉक्सिकेट होके दिया था, प्रूव कर ले जाओ। तो फ्री और वॉलंटरी होनी चाहिए, ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया में। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो वॉलंटरीनेस है। दैट इज़, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप बॉक्सिंग मैच के अंदर जा रहे हो और बॉक्सिंग मैच के अंदर आपके दांत टूट सकते हैं, आपका सर फूट सकता है। यहाँ पे नॉलेज होना यहाँ पे ज़रूरी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है, आपका मंजूरी होना ज़रूरी है कि हाँ हमें पता है कि क्या होने वाला है और मैं सारी चीज़ों को मद्देनज़र रख के एक्सेप्ट करता हूँ कि हाँ मैं इस बॉक्सिंग मैच में अपने आप को भी इंक्लूड करने वाला हूँ। तो there is a sense of voluntariness, यानी कि आपकी विलिंगनेस, आपकी एक्सेप्टेंस, आपका कंसेंट, आपका खुद कूदना बॉक्सिंग मैच के अंदर, that is the meaning of voluntariness. तो कंसेंट होना चाहिए, वॉलंटरी होना चाहिए। और तीसरी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी। पता चला आपका डिसीजन कोई वैल्यू ही नहीं रखता है, आप सेंसलेस बात करते हो, आप रैशनली नहीं हो, आपका डिसीजन मायने ही नहीं रखता है। तो यहाँ पे माना जाएगा कोर्ट के द्वारा कि डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी ही नहीं थी और डिफेंडेंट ये नहीं कह सकता है कि माय लॉर्ड मेरे पास वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का डिफेंस अवेलेबल है। कैसे अवेलेबल भाई? उसने कंसेंट तो दिया लेकिन उसकी डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी नहीं थी। Are you understanding? तो ये होता है वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया। इसको थोड़ा सा और समझना है, तीन चीजें हैं, वर्ड्स पे मत जाइएगा, इनके मतलब पे जाइएगा। एक है बेटा परसेप्शन, दूसरा है एप्रिसिएशन और तीसरा है एक्सेप्टेंस। अब आप इसका मतलब देखोगे तो आपको चीजें समझ आएंगी, यानी कि ये जो डिफेंस है वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का, it is also written as volunteer non fit injuria, V N F I. तो सबसे पहले परसेप्शन, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि इसमें क्या रिस्क जो है वो इन्वॉल्व है। There has to be the knowledge of risk, आपको पता होना चाहिए कि क्या रिस्क इन्वॉल्व है। एप्रिसिएशन मतलब आपने अपने दिमाग का एप्लीकेशन uh, किया हो, you have appreciated, you have applied your mind and you know कि आप कौन से एक्ट में अपने आप को डालने जा रहे हो, किस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर, बॉक्सिंग मैच हो, कहीं पे भी मान के चलिए आप गए, जैसे कि आप फार्मूला वन रेसिंग कार, अब वहां पे क्या होता है, बहुत स्पीड में गाड़ियां चलती हैं। अब मान के चलो एक गाड़ी आपस में टकरा गई दो गाड़ियां और उसके कुछ पुर्जे आप तक के उड़ के आ गए, अब आप जाके कोर्ट में केस फाइल करोगे उस गाड़ी चालक के अगेंस्ट कि भाई हमें ये नुकसान पहुंचा है, कोर्ट कहेगा क्यों आपको ज़बरदस्ती उसने बिठाया था। यहाँ पे वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया अप्लाई करता है। तो आपने अपना दिमाग लगा के वहाँ पे गए हो ना आप, वो जो रेसिंग देखने के लिए, तो ये देखा जाता है। और तीसरी चीज़, आपने ये रिस्क, आपको पता है कि वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, पता नहीं कितने सौ की स्पीड से गाड़ियाँ चलती हैं, तो अगर वो टकराएंगी तो कुछ भी हो सकता है, आग लग सकती है, पुर्जे उड़ के आ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो कंसेंट आपने दिया हो। जब ये तीनों चीज़ें होती हैं बेटा, तभी ये डिफेंस आपको अवेलेबल किया जाता है वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का। अब यहाँ पे जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल बताया, ये पूरे तरीके से एप्लीकेबल होता है वीएनएफआई में। अब जैसे मान के चलिए ये कार्स चल रही हैं रोड पे, रेसिंग ट्रैक पे, अब इनमें मान के चलिए इन दो कार्स में कोलिजन हो गया। अब यहाँ पे सब लोग बैठे हुए हैं, अब यहाँ पे मान के चलिए जब कोलिजन हुआ तो पुर्जे उड़ के आए आप तक की और आपको नुकसान पहुंचा। अब आप अगर कोर्ट जाएंगे, कोर्ट कहेगा को आपको ज़बरदस्ती थोड़ा ना बिठाया गया था वहाँ पे। वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का डिफेंस अवेलेबल होगा ड्राइवर को, या जहाँ पे रेसिंग हुई थी, अगर आपने जिसके भी अगेंस्ट केस फाइल करा हो उसके अगेंस्ट, उसके पास वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का डिफेंस अवेलेबल होगा। उसी तरीके से एक और केस था जहाँ पे वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया का डिफेंस अवेलेबल होगा। इसको हम लोग आगे आने वाले क्लासेस में देखेंगे। ये जो पर्टिकुलर केस है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको हम एक problem based situational based question के माध्यम से समझेंगे। So for now we are leaving this particular problem based question. चलिए अब हम लोग बात करेंगे नेसेसिटी की। किसकी? नेसेसिटी की बात करेंगे। नेसेसिटी के अंदर हम कुछ चीज़ों को, कुछ फॉर्मूलाज को देखेंगे और फिर हम नेसेसिटी के प्रिंसिपल तक की पहुंच जाएंगे। अब इस फॉर्मूला को देखिए। सबसे पहले एक एक्ट होगा, एक एक्ट हुआ, उस एक्ट से कुछ डैमेज कॉज हुआ, वो जो एक्ट हुआ था वो नेसेसिटी में हुआ और वो एक्ट किसी ग्रेटर हार्म को प्रिवेंट करने के लिए किया हो, तो वहां पे जब भी डिफेंडेंट आपकी नेसेसिटी के डिफेंस को लेगा तो वो इम्यून हो जाएगा। अब इसको फॉर्मूला तो आपने देख लिया, इसको एक सिचुएशन के ऊपर अप्लाई कर दीजिए। जैसे कि मैंने एक सीरीज देखी, एक मूवी देखी थी नेटफ्लिक्स पे, वहाँ पे क्या एक प्लेन क्रैश होता है, रग्बी प्लेयर्स जाते हैं, प्लेन क्रैश होता है, स्नो माउंटेन ऐसे करके कुछ नाम था उसका, अच्छा मूवी थी, हाईली रेटेड। तो प्लेन क्रैश होता है, रग्बी प्लेयर्स एकदम तबाह, पूरा प्लेन एकदम तबाह हो जाता है, कोई सिग्नल नहीं होता है उन लोगों का। भाई 45 डेज का पूरा, आई थिंक 60 डेज का पूरा दिखाया गया मूवी के अंदर, और एक्चुअल सिचुएशन के ऊपर ये बेस्ड था, एक्चुअल सत्य घटना के ऊपर बेस्ड था। So what happened is that after after few days, after few weeks actually, people started to die. जब वो मरने लगे, सर्वाइवल स्टेक पे आ चुका था पूरे तरीके से, खाना था नहीं इन लोगों के पास, पानी था नहीं, चलो चलो पानी के लिए तो बर्फ़ थी इनके पास, बट सर्वाइवल इनका स्टेक पे था। तो जो भी डेड बॉडीज थी, जो भी डेड बॉडीज थी, उन डेड बॉडीज के ऊपर इन्होंने खाना शुरू किया, मतलब उन डेड बॉडीज को इन्होंने खाना शुरू किया। और इसी को नेसेसिटी के अंदर आप आईपीसी के अंदर भी पढ़ते हो, लैंडमार्क केस है, लेकिन we are not going into so much details. बस आप ये समझ लो कि एक ग्रेटर हार्म, ग्रेटर हार्म क्या होगा मैम, उन डेड बॉडीज uh, को अगर खाया जा रहा है तो इसमें ग्रेटर हार्म क्या प्रिवेंट हो रहा है? इसमें ग्रेटर हार्म ये प्रिवेंट हो रहा है कि एटलीस्ट जो डेड बॉडीज का तो कोई यूज नहीं बचा अब, तो जो उन डेड बॉडीज को खा पा रहा है वो जिंदा है, अगर वो भी मर जाएगा तो वो ग्रेटर हार्म होगा। क्यों? क्योंकि उनके पास एक ऑप्शन था कि भाई खा के जिंदा रह पाओगे तुम। तो एक एक्ट हुआ जिससे डैमेज तो कॉज हुआ। अब डैमेज कैसे कॉज हुआ? जो मर गया था उनके बच्चे भी थे, उन उन पर्टिकुलर फैमिली के बच्चे थे जो जिंदा थे, और उनके पेरेंट्स, उसकी मदर, उसकी सिस्टर मरी। तो जब आप उसकी सिस्टर को उसके सामने खा रहे हो तो एक डैमेज तो कॉज हो रहा है उसको। यहाँ पे नेसेसिटी के अंदर किया गया, अपने आप को बचाने के लिए किया गया, और यहाँ पे हम खुद मर जाएंगे इसीलिए हम खा रहे हैं, तो यहाँ पे आप इम्यून हो जाओगे। अब नेसेसिटी को हम कई सारी चीज़ों में डिवाइड, मतलब कई सारे डिविजन्स में आप देख सकते हो। पब्लिक नेसेसिटी होती है, प्राइवेट नेसेसिटी होती है, और थर्ड पर्सन को असिस्ट करने के लिए भी आपने नेसेसिटी को यूज़ किया हो या इस प्रिंसिपल को अप्लाई किया हो, ऐसा भी होता है। तो पब्लिक और प्राइवेट नेसेसिटी तो हम समझते हैं, but what is the meaning of assistance to third person. अब जैसे मान के चलिए कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, उसके प्रोटेक्शन के लिए अब कोई गाड़ी चलाता हुआ आ रहा है और आप देख रहे हो, आप देख रहे हो कि उसको आ, मतलब आ, चोट पहुंच सकती है उस प्रेग्नेंट वुमेन को, तो अगर जो गाड़ी चला रहा है उसको आप पीछे से अगर ठोक भी देते हो या अगर आप उसको स्लाइटली थोड़ा सा अवेयर करने के लिए अगर आप कुछ भी ऐसा एक्ट करते हो तो आप ऐसे में इम्यून रहोगे, क्योंकि आपने थर्ड पर्सन को यहाँ पे असिस्ट किया और नेसेसिटी के प्रिंसिपल को अप्लाई किया जाएगा। So there are few things जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा। मूविंग फॉरवर्ड, अब हम लोग अपने अगले डिफेंस की ओर बढ़ेंगे, that is private defence, which is very very important और जो बहुत ही बेसिक भी है, जिसको हम आईपीसी क्राइम के अंदर भी पढ़ते हैं। अब ये जो डिफेंस होता है, this defence is that allows a person to use reasonable force. जैसे कि अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखनी होती है कि जब आपकी जान को खतरा है, there is a presence of, there is a presence of imminent danger, यानी कि डेंजर कब होगा? जब आपके ऊपर कोई अटैक कर रहा होता है, जब आपके ऊपर कोई अटैक कर रहा होता है। अब यहां पे देखा जाता है बेटा Tort के अंदर कि अटैक का क्या लेवल है। एक चाटा भी अटैक है, एक मुक्का दिखाना भी अटैक है, आपके ऊपर एक हमला हो जाना भी अटैक है। अब मान के चलिए आपको खाली कोई फिस्ट दिखा रहा है, आपको कोई खाली दिखा रहा है कि हम मारेंगे ऐसे करके, और उसको अगर आप आ, मान के चलिए एक, एक स्टिक उठा के उसके सर पे आप मारते हो, तो क्या आप उसको प्रपोर्शनल कहोगे? क्या आप उसको प्रपोर्शनेट कह पाओगे? आपका जवाब नेगेटिव में होगा, नहीं मैम ये बिल्कुल भी प्रपोर्शनेट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसने तो सिर्फ मुझे एक हाथ दिखाया था और मैंने उसको एक स्टिक से मारा।
तो ये प्रपोर्शनेट नहीं है। Tort के अंदर ये देखा जाता है कि आपको कोई अटैक कर रहा है, क्या आपने उसको जो अपने डिफेंस में मारा है क्या वो प्रपोर्शनेट है या नहीं, ये आईपीसी के अंदर भी देखा जाता है और यही चीज Tort में भी देखी जाती है। अब यहाँ पे डिफेंस कब आप करोगे, जब अपने आप को आप प्रोटेक्ट कर रहे हो या किसी और पर्सन को प्रोटेक्ट कर रहे हो कि आपको हार्म कॉज ना हो, कोई आपको अटैक ना करे, कोई आपको मारे ना, आप अपने आप को प्रोटेक्ट करते हो। This is the private defence which defendant also has. Case file किया आपने, मान के चलो मैंने केस फाइल करा आपके अगेंस्ट, जो अभी मुझे देख रहे हो आप, आपके अगेंस्ट मैंने केस फाइल किया। अब जो पूरी घटना हुई थी उसमें मैंने आपको ज्यादा अटैक किया हुआ था, आपने मुझे थोड़ा सा अटैक किया, मैंने आपको अपने डिफेंस में बहुत ज्यादा अटैक किया, तो क्या अब आपके पास प्राइवेट डिफेंस का या आ, आपके पास क्या प्राइवेट डिफेंस का अवेलेबल रहेगा जो ग्राउंड है? यस अवेलेबल रहेगा, बिल्कुल रहेगा, क्योंकि मैंने आपको ज़्यादा मारा। और वैसे भी अटैक के ऊपर डिफेंस का जो आपका जो डिफेंस होता है वो अवेलेबल रहता है, प्राइवेट डिफेंस। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है आईपीसी और Tort दोनों के सेंस में। अब एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को हम लोग समझेंगे, कुछ ही हमारे डिफेंसेस बच रहे हैं, that is plaintiff the wrong doer. अब प्लेंटिफ दी रॉन्ग डूअर अभी जो मैंने आपको प्रीवियसली बताया, मान के चलो मैं आपके अगेंस्ट एक केस फाइल करती हूँ, पता चला मेरी ही गलती है, तो आप कोर्ट में जाके बोलोगे कि अरे my Lord ma'am की खुद की गलती है, और मैम क्या है, मैम प्लेंटिफ है, मैम ने केस फाइल किया है, here ma'am is the wrong doer, और कोर्ट आपके सुनेगा और आपके डिफेंस को कंसिडर करके आपको डैमेजेस देने से मना कर देगा, फ्री कर देगा आपको। क्यों? क्योंकि आप ये प्रूव करोगे कि मैम ही की गलती है, ma'am is the wrong doer, that is plaintiff is the wrong doer. A person can not bring, अब कोर्ट हमसे कहेगा, कोर्ट मुझसे कहेगा कि भाई आप इन बच्चों के अगेंस्ट कैसे लीगल एक्शन लेके आई, आप यहाँ पे लीगल एक्शन नहीं ला सकती हैं। Person can not bring a legal action because of their own wrong doing, आपकी खुद की गलती है, आप केस फाइल कर रही हैं। अब ये बेस्ड है एक मैक्सिम पे, ex turpi causa non oritur actio, which means no action can arise from illegal act. The plaintiff will not be allowed to claim damages. मुझे यहाँ पे रोक दिया जाएगा, काइंडली शांत रहिए, यहाँ पे आपकी खुद की गलती, आप कैसे केस फाइल कर रही हैं, बल्कि यहाँ पे कॉस्ट भी इम्पोज किया जाता है, इंडिया में तो कॉस्ट भी इम्पोज किया जाता है कई सारे मामलों में। So this is the concept of plaintiff the wrong doer. इसके बाद हमारा last, second last, act of God. अब एक्ट ऑफ गॉड आपने ओ my God movie में भी देखा था, पूरी सिचुएशन आपने देखी थी।
इसको हम लोग लैटिन वर्ड विस मेजर के हिसाब से भी पढ़ते हैं। होता क्या है यहाँ पे? There are occurrences of natural forces. Natural forces का होना मैंडेटरी है। There are two essentials to it. सबसे पहले वर्किंग ऑफ नेचुरल फोर्सेस, कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं है, कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं है। बिल्डिंग का गिर जाना, earthquake is different thing. Building अपने नॉन मेंटेनेंस की वजह से गिर गई, that is not act of God, that is not act of God. A building falling because of an earthquake might be an act of God. Are you understanding? तो नेचुरल फोर्सेस की वर्किंग हो और ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं हुआ हो, यानी कि कोई ऐसा हादसा हो गया, पंद्रह साल में मैम कभी इतनी बारिश नहीं हुई जितनी इस बार हो गई और पूरी बिल्डिंगें ढह गई। नेचुरल फोर्सेस है, ये सब नेचुरल फोर्सेस की वजह से हुआ। कोई ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन जो अभी मैंने बताया, जो हम यहाँ पे एंटिसिपेट, एंटिसिपेट यानी कि उसको एग्जामिन एसर्टेन कर ही नहीं सकते थे कि ऐसा हो जाएगा। अरे कभी यहाँ पे बाढ़ ही नहीं आई, बीस सालों में बाढ़ आ गई, बताइए। तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन जो एसर्टेन एंटिसिपेट कर ही नहीं जा सकती थी, all these things will come under the category of act of God, wherein the defendant can claim in front of the court कि माय लॉर्ड मुझे यहाँ पे फ्री किया जाए। कोर्ट कहेगा बिल्कुल फ्री किया जाएगा, क्यों नहीं। सो ये हो गई आपके एक्ट ऑफ गॉड की बात। अच्छा, उसके बाद आपको एक पिक्चर से आप समझ लेंगे, जैसे कि मान के चलिए ये आर्टिफिशियल रिजर्वायर बना हुआ है, पंद्रह बीस साल से बना हुआ है, तीस सालों से बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, बारिश होती है थोड़ा सा भरता है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इस बार की बारिश में ये इतना भर गया कि ये पूरा फ्लड हो गया और इस ब्रिज को इसने गिरा दिया, इस ब्रिज, ये ब्रिज ढह गया बारिश की वजह से। क्या एक्ट ऑफ गॉड की कैटेगरी में आएगा? बिल्कुल आएगा। दूसरी चीज, जैसे कि हम लोग ने देखा था दिल्ली नोएडा के एरिया में इतनी ज़्यादा जो फ्लडिंग हुई थी, इतना ज़्यादा पानी का लेवल ऊपर बढ़, बढ़ गया था, तो उस वजह से अगर ये ब्रिजेस गिरते, ये मेट्रो के लाइन गिरती, तो क्या ये एक्ट ऑफ गॉड की कैटेगरी में आता या नहीं आता, ये आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, क्योंकि एक्ट ऑफ गॉड एक बहुत ही पॉपुलर डिफेंस है जो कई सारे केसेस में लिया जाता है। अब हम लोग लास्टली मिस्टेक, जैसा कि मैंने आपको बताया लास्ट चीज बच रही है मिस्टेक। तो जब कोई एरर कमिट होता है, आपने समझ ही नहीं पाए या आपने गलत तरीके से समझ लिया, वो चीज़ जो लॉ में दी गई है, वो चीज़ जो कोई फैक्ट है, कोई सिचुएशन है, आप समझ रहे हो, कोई भी फैक्ट या कोई भी सिचुएशन या कोई भी कानून, कोई भी लॉ जो आप समझने में असमर्थ रहे या आपने गलत तरीके से समझ लिया, ये भी डिफेंस लिया जा सकता है, लेकिन Tort के अंदर इसका ज़्यादा वेटेज नहीं है because there is no role of intention. Tort के अंदर इंटेंशन का कोई रोल ही नहीं। आप नहीं कह सकते my Lord मुझे पता नहीं था। जैसे आईपीसी आप जैसे ही पैदा होते हो आपके सर पे नाचती है, आपके पैदा होते ही मरने के बाद भी आपके ऊपर आईपीसी नाच रही होती है। उसी तरीके से इंटेंशन का Tort के अंदर रोल बहुत कम होता है, इसीलिए आप ये नहीं कह सकते my Lord मेरे से गलती हो गई, बहुत कम सिचुएशंस में ये अवेलेबल रहता है। सो ये है आपका मिस्टेक का डिफेंस which is last. अब हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं जिसको आपका मतलब, आपको जवाब देना है कमेंट सेक्शन में। पहला क्वेश्चन देखिए, A on seeing a vehicle approaching a child at a great speed forcibly dragged the child off the road and in doing so child gets sprain in the foot. Will A be liable for spraining the child's foot? ये क्वेश्चन। और एक और question, two strangers took a lift in a jeep, jeep में उन्होंने लिफ्ट ली, while the driver of the jeep was taking it for filling the petrol in the tank, suddenly one of the bolts, जो पहिए में बोल्ट होते हैं ना, बोल्ट्स, स्क्रूज, वो खुल गए और जीप जो है अनकंट्रोल हो गई। As a result one of them died. Can the driver be held liable in this case? ये आपके ऑप्शंस हैं, इनका आपको जवाब देना है। तो last but not the least, हमने आज के पर्टिकुलर सेशन में क्या पढ़ा, उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है वो है number one, go and revise it also, volenti non fit injuria, volenti non fit injuria. दूसरी चीज़ आपका जो विस मेजर है, that is the act of God, the act of God, ये भी आपको याद रखना है। तीसरा आपका स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी का डिफेंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। और लास्ट जो आपको अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है वो है यहाँ पे आपका the defence of necessity. Why it is important for your crime as well as for your tort. तो Tort आपको फिर से मैं रिवाइज करा दूं, Tort ऑफेंस की कैटेगरी में नहीं आता है। Tort यहाँ पे it is, it is different, it is different from crime, और डिफरेंट किस सेंस में होता है, it is less heinous, less heinous. छोटे छोटे मामले, आप चलते हुए जा रहे हो, केले का छिलका पड़ा हुआ है, पैर डाला फिसल गए, तो अब आप ये थोड़ा ढूँढने जाओगे कि भाई ये केले का छिलका किसने डाला। तो ये सारी चीज़ों में हम Tort का एप्लीकेशन करते हैं और इसी के ऊपर आपको ध्यान ये रखना है कि ये केस लॉज के ऊपर, केस लॉज के ऊपर बेस्ड होता है। इसमें the landmark case हम लोग आगे पढ़ेंगे, रायलैंड्स रायलैंड्स वर्सेस फ्लेचर का केस भी हम लोग पढ़ेंगे जब हम लोग स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी पढ़ेंगे, अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो बच्चों आपकी जिम्मेदारी ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन करना है। ये batch absolutely free of cost आपको दिया गया है, इसीलिए ताकि आप अपनी तैयारी एकदम धमाकेदार, एकदम धुआंधार करें, और इसलिए नहीं कि आपने देखा और आपने छोड़ दिया। Proper revision, proper note making, जिस तरीके से आप एप्लीकेशन पे बैचेस के अंदर क्लास करते हैं उसी तरीके से आपको करना है। और याद ये रखना है कि चाहे वो नेक्सस बैच हो, चाहे वो नेक्सस 2.0 बैच हो, ये आपको हमारे PW के एप्लीकेशन पे भी देखने को मिलेगा। So you have to enrol yourself, जो भी बेनिफिट्स हैं उनको अवेल करने के लिए, चाहे वो मेंटरशिप हो, चाहे वो DPPs हो, चाहे वो नोट्स हो। So see you in the next one. तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ध्यान रखिए। Take care and good bye.